नमस्कार MP News पर आपका स्वागत है आपके साथ मैं हो नधी और मज़ब्रदेश की राजनीती पर अगर नज़र डाले तो खास दोर पर कॉंग्रेस में उठा पटक का दौर चल ही रहा था PCC Chief की घोशना को लेकर कयास लगाये जा रहे थे लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर सामने ये है कि जोतिरादित सिंधिया का मिशन दिल्ली शुरू होने वाला है जी हाँ जोतिरादित सिंधिया रुक कर सकते है राजसभा की ओर इसी बारे में चर्चा करेंगे हमारे समवादाता संदीप से संदीप ची आपसे जानना चाहेंगे क्या है सिंधिया का मिशन दिल्ली बिल्कुल नहीं देखिये कि मध्दप्रदेश में भल ही कांग्रेस के आलक अमान ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं लेकिन फिलहाल जोतिरादित सिंधिया के लिए एक बड़ी अबडेट ये भी है कि जोतिरादित सिंधिया राजसभा की और मुड़ सकते हैं यानि कि वो राजसभा सांसद बनाये जा सकते हैं क्योंकि मैं बता देता हूँ कि फिलहाल मद्रदेश की अगर बात करें तो राजसभा में 11 सीटे हैं और आगामी कुछ दिनों में जो है राजिसाबा की तीन सीटे मत्रदेश में खाली होने बाली है, दो बिजेपी की है और एक कॉंग्रेस के कोटे की है, यनि कि यहाँ पर भारते अंता पार्टी की बात करें तो सत्यनारण जाटिया और प्रभाजजा की सीट खाली होने बाली तो इस सीट पर ये कयास लगा जा रहा है, अगर सियासी पंडितों की माने, तो निधी जोतिराजिति सिंधिया जो है राज्य सबाव में जा सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है, मत्रदेश में लगातार कमलनात को मुख्यमंतरी बनाया गया और उसके बाद से पिचीफ को लेकर जो घमसान मचा है तो कहीं न कहीं जोतिराई सिंधिया को माना जा रहा है कि वो प्रदेश की सियासत से दरकिनार किये जा रहे हैं और उन्हें जो एक किनारे पर खड़ा किया जा रहा है कि मध्रदेश की सरकार को अगर smoothly चलाना है या फिर संतुलित करके चलाना है तो सिंधिया को राजसबाब भेजना ही होगा प्रदेश अध्यक्ष बनाया दिया जाता है निधी तो यहाँ पर मध्रदेश में दो power center इस्थापित हो जाएंगे एक होगा कमलनात का दूसरा होगा जोतिरादित सिंधिया का तो कहीं न कहीं आगामी दिनों में सरकार के बीच में खटपट और जो है उठापटक देखने को मिल सकते लिहाजा मद्धप्रदेश की सियासत को संतुलित करने के लिए यहाँ पर कॉंग्रेस आलकमान जो है सिंध दिल्ली फिर से शुरू होने वाला है और वो राजसभा के सहारे केंद्री की सियासत में जो है फिर से वापसी करने वाले हैं जी लेकिन अभी तक जैसा कि हमने देखा है कि कॉंग्रेस की जो राजनीती है उसमें गुडबाजी हमेशा से हावी रही है जहां तक अगर हम बात करें पी सी सी चीव की तो उसमें भी गुडबाजी देखी गई और इसलिए शाद अभी तक कोई नाम फाइनल नहीं हो पाय हलाकि कमलनाथ ने इन गुटों को एकता के धागय में पिरोने की काफी कोशिश की है लेकिन इसके बावजूद भी मोके मोके पर जो है समय समय पर कॉंग्रेस की गुडबाजी सामने आती है और अगर बात करें पूरु मुख्यमंतरी दिग्विजे सिंग की और जोतराई सि दिया को लेकर जो राजसभा की राहा है वो आसान नहीं है क्योंकि उनकी राहा में दिग्विजे सिंग एक बार फिर रोडा बन सकते हैं वो इसलिए क्योंकि या तो दिग्विजे सिंग एक बार फिर से राजसभा के लिए अपनी दावेदारी जता सकते हैं या फिर अपन तो कॉंग्रेस जो है राजसभा पहुचा देगी लेकिन मेरे कारे करता होगा क्या होगा तो कहीं न कहीं यहाँ पर जो है जोतिराय सिंधिया की रहा में जो है दिगविज सिंग रोडा बनते हुए नजर आ रहे हैं और वो अजे सिंग को राजसभा भेंच सकते हैं दूसरी अगर बात करें तो मुख्यमंत्री कमलनाथ भी अपने गुट से किसी को राजसभा भेजने की कोशिश में लगे रहेंगे क्योंकि हमें विधान सभा का वो उप्चुनाव नहीं भूलना चाहिए जब मुख्यमंत्री विधायक बनने के लिए कमलनाथ के लिए जो छिंदव कमलनाच चुका सकते हैं और दिपक सकसेना को राजसभा भेज सकते हैं ऐसे और भी कही दावेदार के जो है नाम सामने आ सकते हैं कॉंग्रेस के लिए तो कही नकहीं ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से PCC Chief को लेकर कॉंग्रेस में जो है सियासी घमसान मच रहा है तो कही कहीं न कहीं यहाँ पर राजसभा के लिए भी सिंधिया की रहा आशान नहीं है निकि मिसन दिल्ली के लिए कहीं तरह की खाई को जो है सिंधिया को लांग ना होगा और उसके बाद में जो है उन्हें राजसभा का सांसत बनना होगा लेकिन फिलाल यहाँ पर अगर देखें त तो निधी आलकमान जो है कहीं न कहीं यहाँ पर जोतिराई सिंधिया को संतुष्ट करने की पूरी कोशिश करेगा क्योंकि मुख्यमंत्री पद्र की उन्हें कुर्सी नहीं मिली है, PCC चीफ नहीं बने हैं, तो कहीं न कहीं एक वो संतुलिद वाला मेसेस देने के लिए आलकम बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर अगर बात करें तो मध्यप्रदेश से उन्हें वाकई में दूर रखा जा रहा है और उन्हें उनका एगो हट ना हो या फिर वो किसी तरह के उनके अंदर नराजगी ना हो, इसलिए उन्हें दूसरे राज्यों की जुम्मेदारी भले ही द जी तो कुल मिलाकर अगर देखें तो कॉंग्रेस की मुश्किले एक बार फिर बढ़ रही है, कॉंग्रेस में गुडबाजी हावी होती जा रही है, बात की जा रही है एक राज्यसभा सीट की लेकिन उसके दावेदार कई है, तो अब एक बार फिर कई नामों पर चर्चा ह लगातार जारी है